साध संगत जी, प्रेम से कहना Dhan nirankar ji. एक नई साखी के साथ स्वागत है आप सभी का आपके ही अपने चैनल पर। हमारी आज की साखी का शीर्षक है सबसे बड़ी सौगात। चलिए सुनते हैं आज की ये साखी। साध संगत जी, एक औरत अपने उम्र के चाहे जिस पड़ाव पर भी क्यों ना हो, अपने जीवन में कितने भी व्यस्त क्यों ना हो, उसके जीवन में एक अलग सी खुशी छा जाती है जब उसके मायके से कोई खुशी का संदेशा आता है। वो सब कुछ छोड़ छाड़ कर मायके का रुख कर लेती है। साध संगत जी, जब रुचि को उसके भाई जतिन ने अपने बेटे की शादी की सूचना दी तो रुचि का मन भी खुश हो गया। रुचि के भाई ने दबाव डालकर शादी से एक महीना पहले बहन को बुलाया था, साथ ही बड़े अधिकार से आमों की फरमाइश भी की थी। तो भाई की आवाज़ में वही प्यार पाकर रुचि का मन खुशी से भर गया और वो बहुत ही ज़्यादा तैयारियां करने लगी शादी में जाने की। एक ही हफ्ते में अपनी जगह की विशेष साड़ियाँ, सूट और बहू के लिए सोने के कंगन और उसके साथ साथ ही ढेरों नमकीन मिठाइयाँ और आम के टोकरे रुचि ने बंधवा लिए थे। एक बार फिर से अपने सारे घर की जिम्मेदारी अपनी सास को सौंपकर रुचि अपने भाई के घर के लिए रवाना हो गई। आशा के अनुकूल रुचि का भाई खुद उसे स्टेशन पर लेने आया था। स्टेशन से निकलते ही एक बार फिर नजर आया रुचि को अपना वही पुराना शहर और गलियों के बीच में से गुजरती हुई उन लोगों की गाड़ी तेजी से घर की तरफ दौड़ रही थी, जहां पर अपने मायके में पहुंचने का दिल रुचि का बेसब्री से इंतजार कर रहा था। घर पहुंचकर हाथ मुंह धोकर बैठते ही चाय पानी के साथ साथ बातें शुरू हो गई। तो रुचि के घर जाते ही रुचि के भाई ने अपनी पत्नी से कहा, सुनती हो, मेरी बहन के आने से सबसे बड़ा फ़ायदा तुम्हारा होगा। तुम्हारे काम में हाथ बटाने के साथ साथ ये सारे रस्म और रिवाजें निभाने में भी तुम्हारी मदद करेगी। माँ के साथ शादी ब्याह में भाग लेने से इसे सारे रस्म रिवाज पता है। ये सब बोलकर रुचि के भाई ने अपनी बहन को महत्व दिया और अपना प्यार जताया। लेकिन ना जाने क्यों रुचि को अपने भाई के ये शब्द खोखले लग रहे थे। रुचि की भाभी ने कह दिया, रस्मों का क्या है, निभाई ही कितनी जाती हैं। भाभी की आंखें और बोलने के लहजे ने रुचि के सारे उत्साह पर पानी फेर दिया। रुचि उठकर मिठाई और नमकीन निकालकर मेज पर रखने लगी, जिसे देखकर रुचि के भाई ने कहा, ये तूने क्या किया? अपने पूरे शहर की मिठाइयाँ खरीद कर ले आई है क्या? कुछ वहां के लिए नहीं छोड़ा? रुचि ने कहा, बस भैया इतना भी नहीं है, शादी वाला घर है, देखते ही देखते ये सामान खत्म हो जाएगा। रुचि के ये बोलने के साथ ही उसकी भाभी का कटाक्ष चल पड़ा। पहले की बात कुछ और थी, अब किसके पास इतना समय है कि महीना भर अपना घर छोड़कर शादी में रौनक बढ़ाने और पकवान खाने आएगा। एक दो दिनों के लिए कोई आ जाए ये भी बहुत बड़ी बात है। ये बात रुचि की भाभी ठीक ही बोल रही थी, पर ना जाने क्यों ये बात रुचि को चुभ गई।
थोड़ी देर आराम करने के बहाने रुचि अपने कमरे में गई। ये रुचि का वही कमरा था जहाँ पर उसने अपने जीवन का सबसे बहुमूल्य समय गुजारा था। उस कमरे का रंग रोगन सब कुछ बदल गया था। रुचि कमरे में लेटी लेटी अपनी पुरानी बातें और यहाँ वहाँ की बातें याद करती रही। रात के समय जब खाना खाने बैठी तो रुचि को उम्मीद थी कि उसकी भाभी ने भी उसकी माँ की तरह ही उसकी पसंद का खाना बनाया होगा, पर खाना देखते ही रुचि के जो खुशी थी वो ठंडी पड़ गई। सूखी रोटी के साथ एक सब्जी थी। हाँ, खाने के बाद रुचि के भाई ने रस मलाई खिलाकर रुचि की उदासी को, मायूसी को थोड़ा कम किया। रुचि के भाई भाभी जब शादी की किसी चर्चा में व्यस्त हो गए तो रुचि अपने पिता के पास जाकर बैठ गई। बुढ़ापे ने रुचि के पिता को इतना अशक्त बना दिया था कि खुशी गम उनके लिए एक जैसे हो गए थे। उनका ध्यान दुनिया की हर खुशी और गम से विरक्त हो अपने खाने पर और सोने पर आकर ही रुक गया था। बस सब कुछ इधर उधर के सवाल पूछने के बाद उन्होंने कहा, सब ठीक है ना? थोड़ी देर के बाद रुचि सोने चली गई, पर नींद उसकी आंखों में कहाँ थी। उठकर आंगन में पड़ी चारपाई पर आ बैठी। पूरे घर में सन्नाटा था। ये वही आंगन था जिसमें ना जाने रुचि ने कितना समय बिताया था। अब रुचि की कब आंख लग गई, वो वहीं आंगन में पड़ी हुई चारपाई पर सो गई। सुबह पक्षियों की आवाज़ के साथ उसकी नींद खुली तो वो चौंक कर उठकर बैठ गई। घर के सभी लोग अभी सो रहे थे तो दरवाज़ा खोलकर रुचि बाहर निकल आई। बगीचे में पहले की तरह ही फल और फूल लगे हुए थे, तो रुचि ने अपना काफ़ी समय उस बगीचे में बिताया। काफ़ी समय बिताने के बाद जब रुचि बगीचे से घर में लौटी तो सभी लोग चाय पी रहे थे। रुचि की भाभी ने वहीं से आवाज़ लगाकर नौकर को चाय लाने के लिए बोला, पर वो किसी काम से चला गया। कुछ देर इंतज़ार करने के बाद रुचि ये सोचकर रसोई में गई कि अपना घर है, खुद ही चाय बना लूँगी तो क्या हो जाएगा। चाय बनाने के लिए जैसे ही पहले सामान को हाथ लगाया था कि नौकर आ गया। आते ही बोला, अरे दीदी, इस सामान को हाथ मत लगाइए, इस डब्बे में से तो केवल साहब और मेम साहब के लिए ही चाय बनती है, आप दूसरे डिब्बे से बना लीजिए सामान निकाल कर। इतना बोलकर नौकर ने एक दूसरा डिब्बा रुचि को थमा दिया। अब उस नौकर के व्यवहार से रुचि को ऐसा लगा कि जैसे किसी ने एक गरम सरिया उसके हाथों में रख दिया हो। फिर भी ये सोचकर कि नौकरों की बातों का क्या है, ये तो होते ही ऐसे हैं झगड़ा शुरू करवाने वाले। तो चाय बनाकर रुचि डाइनिंग टेबल पर आकर बैठ गई। तभी कहीं से उसकी भाभी भी वहां आ गई। कहने लगी, ये क्या, आप आज भी इस वाले कप में चाय पी रही हैं? पहले तो आप दूसरे कप में चाय पीती थी ना, लगता है आपके पति ने आपकी फितरत बदल दी। रुचि ने कहा, भाभी नखरे तो आज भी वही हैं, पर आपके नौकर ने मुझे मेरी औकात बता दी।
तो रुचि की भाभी ने तुरंत नौकर को बुलाकर डांटा और आगे से रुचि को अच्छे वाले कप में चाय पीने की हिदायत दी और नौकर से भी कहा कि इन्हें इसी कप में चाय देना। नाश्ते के समय रुचि के कहने पर भी रुचि की भाभी उसके द्वारा लाए गए सामान के प्रति उदासीन बनी रही। रुचि ने एक दो डिब्बे निकालकर डाइनिंग टेबल पर रख दिए। इतनी कोशिशों से चुन चुन कर वो मिठाइयाँ खरीद कर लाई थी। नाश्ता करने के बाद रुचि पड़ोस में रहने वाली जमुना काकी के घर चली गई। आशा के अनुकूल जमुना काकी ने बहुत ही अच्छे से रुचि का स्वागत किया और अपनी बहुओं को चाय नाश्ता बनाने के लिए कहा। रुचि को हंसी आ गई। कहने लगी, जमुना काकी आप आज भी नहीं बदली, आज भी आपकी बहुओं पर आपका वही रोब है। अभी कुछ मत बनवाइए, मैं नाश्ता करके आई हूँ। आप तो यहाँ महीना भर रहूंगी, फिर कभी खा लूंगी। जमुना काकी ने कहा, वो तो मुझे मालूम है, इस बार ज़्यादा दिनों तक रहोगी क्योंकि तुम्हारे भाई ने बताया था जब तुम्हारा भाई विनोद से कागज बनवाने के लिए आया था। साध संगत जी, जमुना काकी का बड़ा बेटा विनोद वकील था, इसीलिए रुचि को थोड़ी हैरानी हुई। रुचि कुछ पूछती इससे पहले जमुना काकी बोली, तुम शायद ऐसा ना करो, लेकिन आजकल की तो लड़कियों की प्रवृत्ति हो गई है। ससुराल में चाहे कितनी ही सुखी संपन्न क्यों ना हो, पर मायके की संपत्ति पर नजरें गड़ाए रखती हैं। बहनें खुलेआम कोर्ट में जाकर अपने हक की बात करती हैं। ये सब देखकर तुम्हारा भाई कागज बनवाने आया था ताकि तुम या तुम्हारे बच्चे कभी भविष्य में उन्हें कोर्ट में ना घसीटो। रुचि को लगा अचानक उसके पांव पर किसी ने अंगारे रख दिए हों। क्या रुचि इतनी पराई हो गई थी कि अब उसके भाई को उससे डर लगने लगा? औरों की तो छोड़ दे, लेकिन रुचि के भाई ने उसके लिए कैसे सोच लिया? कभी दोनों भाई बहनों में इतनी नज़दीकियां थीं कि वो माता पिता को बिना बात बताए आपस में सारी बातें कर लिया करते थे। इस बात से तो रुचि का मन ही टूट गया। रुचि के मन में विचार आया कि मेरे भाई ने कागज़ों पर विश्वास कर लिया, मुझ पर नहीं। अब ये बात रुचि को बुरी लग रही थी। पल भर में भाई बहन के बीच में एक पथरीली दीवार खड़ी हो गई थी जो बहुत ही ऊंची थी। अब उस दिन आहत मन लिए रुचि अपने मायके में लौटी, लेकिन भाई को उसने कुछ भी नहीं बताया, ना भाई ने कुछ पूछा। जैसे जैसे दिन बीत रहे थे तो उसके भाई की व्यवस्थता बढ़ रही थी। फिर भी रुचि को लगता था कि जैसे उसका भाई उससे कुछ कहना चाह रहा है पर कह नहीं रहा। शादी बहुत अच्छे से हो गई। शादी के बाद सभी अपने घर लौटने लगे तो रुचि ने भी अपने घर लौटने की तैयारी शुरू कर दी। रुचि के पति और उसका बेटा एक ही दिन शादी में आकर चले गए थे। हिम्मत जुटाकर रुचि ने भाई को कहा कि मैं कल का टिकट मंगवा रही हूँ वापसी के लिए। भाई ने कहा, इतनी भी क्या जल्दी है, एक दिन और बहू के साथ रह लो। रुचि ने कहा, भैया मैं जानती हूँ आपको मुझसे कुछ कहना है, शर्म करेंगे तो सालों बीत जाएंगे, आप अपनी बात नहीं कह पाएंगे। आप वो फाइल मुझे दे दो जिसमें आपने मुझे संपत्ति से बेदखल करने के कागज़ रखे हैं, मैं उन पर हस्ताक्षर कर देती हूँ ताकि मेरे जाने के बाद आप निश्चिंत रहें। ये सुनकर रुचि का भाई जड़ सा हो गया।
रुचि के भाई ने रुचि से कहा, रुचि तू हस्ताक्षर मत करना, मैं ये विचार छोड़ चुका हूँ, वरना तुमसे इस बारे में बात ज़रूर करता। रुचि ने कहा, भैया आपको हस्ताक्षर नहीं चाहिए, पर मुझे हस्ताक्षर करने हैं। ना जाने कब अपने शहर की मिट्टी और उसमें बसे अपने घर और संपत्ति का मोह इतना बढ़ जाए कि वो लालच में बदल जाए। और वैसे भी भैया भाई बहन का रिश्ता तो होता ही ऐसा है। लड़कियां स्त्रियां सब सहती हैं, कितने ही दुख झेलती हैं, पर अपने प्यार के रिश्तों पर वार नहीं करती। भाई का रिश्ता भी तो जन्म से जुड़ा प्यार का ही रिश्ता होता है। फिर मैं मरते दम तक ये कैसे चाहूँगी कि मेरे भाई की संपत्ति पर कोई लालच भरी नज़र डाले, चाहे वो मेरा पति या मेरा बेटा ही क्यों ना हो। इसीलिए मैं ये हस्ताक्षर ज़रूर करूँगी। बहन का सामर्थ्य भाई के विश्वास में होता है, संपत्ति में नहीं। अगर भाई का फ़र्ज बहन की सम्मान की रक्षा करना है तो बहन का फ़र्ज भी है भाई के सुख और समृद्धि के लिए हर कोशिश करना, उसे छीनना नहीं। ये सभी बातें रुचि की भाभी भी सुन रही थी। भाई और भाभी दोनों की आंखें भर आई। वहाँ पर एक सन्नाटा सा पसर गया। रुचि भी रो पड़ी थी। रोते रोते बोली कि हम भाई बहनों के बीच में ये अविश्वास कहाँ से आ गया। शायद संपत्ति के एक टुकड़े ने भाई बहन के रिश्ते में सेंध लगा दी। तभी रुचि का भाई अचानक से उठ खड़ा हुआ, कहने लगा कि रुचि, जो हुआ सो हुआ, तू मन में दुख मत रख। मैं तुझे विश्वास दिलाता हूँ, जब तक जिंदा हूँ तेरे प्यार, विश्वास और अधिकार को कोई ठेस नहीं पहुँचेगी, ये मेरा वादा है तुझसे। तब रुचि के मुंह से निकल पड़ा, भैया मुझे केवल प्यार का अधिकार चाहिए, संपत्ति का नहीं। इतना बोलते ही उसके भाई भाभी के चेहरों पर हंसी आ गई। माहौल हल्का हो गया। अगले दिन स्टेशन जाने के लिए निकलते समय जब रुचि ने भाभी के पैर छूने चाहे तो उसकी भाभी ने उसे सीने से लगा लिया। अचानक से रुचि को माँ की याद आ गई और रुचि के भाई की आंखों में भी आंसू आ गए। अब रुचि के मन में जमा हुआ अब तक का सारा कलेश धुल चुका था। उसकी भाभी के दिल में भी ननद के लिए प्यार और मान सम्मान बढ़ चुका था और मायके की सबसे बड़ी सौगात लेकर रुचि आज अपने मायके से विदा हो रही थी। जो सौगात थी उसके भाई और भाभी का प्यार। साध संगत जी, अगर आज की ये साखी आपको अच्छी लगी हो, वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। आप सभी से फिर मुलाकात होगी नई साखी के साथ। साध संगत जी, प्यार से कहना Dhan nirankar ji.